आरुपी दिपेश्व साहू निवासी अच्छरोनी को चोरे की गई साथ मोटर साइकलों के साथ गिरफतार किया गया पुलसादिक्ष्वाक्षिपूरी राजिश कुमार चंदेल के द्वारा चलाए जा रहे वाहन चेकिंग अभियान के द्वारान थाना प्रभारी गबर सिंग गुजर के नेतरत में खने जना का चौराहे चंदेरी रोड पर वाहन चेकिंग की जा रही थी तब ही इसी द्वारान वाहन चेकिंग हीरो एच एफ डिलक्स मोटर साइकल चालक को रोक कर पकड़ा गया अपराध का मश्रका होने से वाहन चप्त किया गया आरोपी दिपेश पुत्र हिम्राज साहू उम्र उनी सान लिवासी अच्रोनी धाना खनिया धाना को गिरफतार किया गया आरोपी दिपेश साहू से कड़ाई से पूस्ताच की तो आरोपी की द्वारा बताए गया कि ग्राम अच्रोनी के गोलू पुत्र गुड़ा साहू और ग्राम अनाया गाफ के पिंटु यादफ के साथ मिलका मोटरसाइकल वो चोरी करते हैं आस्रोनी का गोलू पुत्र गुड़ा साहू चोरी की गई मोटरसाइकलों का सामान बदल कर अने लोगों को बेचुता है और पिंटु यादफ नया गाफ का लोगों को मोटरसाइकल बेचुने का काम करता है वही आरुपी दिपेश साहु ने पूस्ताच में मोटर साइकल समेद अन्य छए मोंटर साइकले, कस्वापिछो और बास पास के श्यतर से चोडी करना शुइकार किया आरुपी दिपेश पुत्र हेमराज साहु निवासिय अस्रोनी के द्वारा चोडी के गई साथ मोटर साइकलों की कीमत पांसलाग रूपे आ की गई है। सर्प पिचोर पुलिस को एक बड़ी सबलता हाथ लगी है जहां एक आरोपी पिच्छा साथ मोटर साइड ले चोडी की बरामत की है। यह पुलिस अदीशक महोदाय और अधर पुलिस अदीशक महोदाय के इंद्रदेशन में चोडी हो रहें थी उनके संबंध में एक अभियान चला जा रहा था तो हमारे थाना प्रवारी श्री अबबर सिंग गोर्जर साथ अपनी टीम के साथ में एक अतीस तारी को चैपिंग तो उसको लाकर फिर बाद में पूस्ताच की गई है तो उसने बताया है कि अपने एक और अनसाती है जो गोलू साहू है वो भी अच्रवनी का है और एक नया काओं का पिंटू ही आदा हुए उनके साथ ये मोटर साथ चोडियां करता है उनके पार्ट से धर उधर खुर्द किया गया है अरोपी से और पूस्ताच को नहीं कुछ बदा है यह पूस्ताच अभी की गई है उसने दो नाम बताये हैं अन जो भी जानकारी आएगी और वरामत की या न आरोपियों के नाम आते हैं तो तदनुसर करवाई की जाएगी है